नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सर्मार्ड तांतरी गंठों में सनिवार को बहुत खास बताया गया है कहा जाता है कि सनिवार के दिन अगर कुछ कारी किये जाएं तो उसका प्रफाव अस्थाई होता है लंबे समय तक उसका लाब मिलता है जोतिस में भूमी खरिदना, सोना खरिदना सनिवार के दिन करने से आपको लंबे समय तक ये चीज़ें लाब देती है और अगर सनिवार का दिन आप नया बिजनस शुरू करते हैं तो लंबे समय तक चलता भी है वैसे रातो रात आपकी लाइब बदल सकती है अगर आप एक छोटा सा प्रियोग सनिवार के दिन करें तो तो सनीवार के दिन सनीदेव को मनाने के लिए बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं अगर आपकी कुंडली में सनी की पिडाएं हो आपकी साड़े साती ढहिया चल रही हो या कोई भी समस्या आ गई हो जिसका समाधा नहीं हो पा रहा है तब ऐसे में सनीवार के दिन एक तेल का अचूप प्रियोग करना चाहिए वैसे तो सुर्यास्त के समय किसी भी सनीदेव के मंदिर में जाकर या फिर आपके पीपल के पेड़ होगा आपके घर के आसपास वहाँ पर जाकर एक छोटा सा प्रियोग करें हर कोई चाहता है जीवन में खुब खुसियां हो तकलीफें ना हो और चाहना भी जायज है लेकिन मालक्षमी चंचला है एक जगा ठहरती ही नहीं अब ऐसे में मालक्षमी की क्रिपा बरसती रहे और आपके जीवन में खुसियां जादा हो तकलीफें कम हो क्योंकि हम ऐसा नहीं कह सकते कि तकलीफें हो ही ना क्योंकि सुक दुक तो लगा ही रहता है दोनों ही भाई हैं इसलिए कम हो तकलीफें और खुसियां ज्यादा हो क्या करें बहुत सिंपल तरीके से हम आपको एक छोटा सा परियोग बताएंगे आप अपने घर में जैसे रोज काम करते हैं वैसे ही कीजिए बस थोड़ा सा उसमें बदलाव लाना है घर में जब आप सुबस वह सोकर उठते हैं न तब एक छोटा सा काम करना लेकिन एक बात ह हमेशा ही याद रखिए अपने घर को हमेशा साफ सुथरा और वेवस्तित रखिए हर एक सामान को करीने से सजा कर रखिए और वेवस्तित चीजें घर के वातावरन को दूसित करता है निगेटिविटी को बढ़ा देता है मानसिक परिसानियों में उलजा देता है घर में ज अगर गंगल जड़ ना हो तो प्लेन वाटर आप डाल सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और सनी बार रभी बार के दिन एक नियम बना लें घर के मुखे दरवाजे के बाहर की सफाई में पहले जारू ना लगवा कर पहले पानी डलवाएं फिर जारू लगवाएं इससे क्या जो भी अगर किसी ने कुछ किया होगा आप लोगों के उपर तो वापस से उसी के पास चला जाएगा जब आप घर में पोछा लगवाते हैं जारू लगवाते हैं तो हमेशा ही एक बात ध्यान रखें कि जब आप पोछा लगवाते हैं ना सफाई करवाते हैं तो पोछे के पानी में नमक या फिट फिट करी डाल करी कोई भी नमक यउज़ कर सकते हैं कोई दिक्रत नहीं कि अपने घर کے में दरवाजे को में डूर को हमेशा ही साफ सुथरा खुब सूरत बनाय रखें एकदम से कलर वेगर कर के खुबसूरत तरीके से सजा कर रखें आम के पत्तों का या असोग के पत्तों का बंदनवार लगाईए जिसको हम तोरन कहते हैं और ये तोरन अगर रवी बार या सोम बार के दिन लगाया जाए तो अच्छा स्वास्त देता है अगर गुरुवार के दिन लगाया जाए तो धन की बरकत देता है आप अपनी इच्छा नुसार लगा सकते हैं हर आठ दिन या पंदर दिनों पर इसको चेंज करें पुराने वाला कहीं साइड में डाल दे और नया लगा ले घर के जब आप साफ सफाई कर ले उसके बाद घर के मुख्य दरवाजे में अंदर की तरफ दाहिने तरफ याद रखिए दाहिने हाथ के साइड आप एक बरतन में पानी जरूर रखिए अगर संभब हो तो लाल गुलाब की दो चार पंखुरी या गेंदे की पंखुरी डाल कर रखें या फिर सिर्फ पानी रखें और हर दिन इसको चेंज करें पुराना वाला पानी पौधे में डाल दें और फ्रेस पानी फिर से रखें हर रोज सुबह चेंज करें ये आपके और आपके घर वालों को सुरक्षा कवच देगा यह पानी तमाम परिसानियों को सोंख लेगा गनेज जी की तस्वीर हर किसी के घर में होता है लेकिन याद रखिएगा गनेज जी के पीठ में दरिता का निवास होता है तो तस्वीर ऐसा लगाईए को उनकी पीठ घर से बाहर की तरफ हो अंदर की तर दक्षिन पस्चिन साइड में मत लगाईएगा जब भी लगाईए आप पूरा साइड या उत्तर दिसा में लगा सकते हैं गनेश जी के माथे पर तीन मोर पंख सजाईए यह घर के वास्तु दोज को दूर करता है याद रखिए तीन मोर पंख सजाना है जब आप नियमित रूप से पुझा पाट तो करते होंगे असनान करते हैं तो भगवान सुरी को एक लोटा जल जरूर अरपीत करें आप कुछ करे या ना करें और आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो 27 बार गायतरी मंत्र या तो पढ़के सुना या फिर उनको अभ्यास कर वाले इस गैतरी मंत्र एक ऐसा मंत्र है अगर आप नियमित रूप से जब करते हैं या बच्चों को करवाते हैं तो एक सुरक्षा कवच्च सी उनके पास होती है तमाम विप्रीत परिस्थितियों में भी सुरक्षित बाहर आ जाते हैं हमेशा ही आप फ्रेस होते होंगे व और गर के कामों में इनसे क्या होता है घर में बरकत आती है क्योंकि जब आप लोग खुस होते और दूसरी का साथ देते हैं तो एक अंदर से सकात्मक उड़जाप का परवाह होता है और यह पूरे घर के वातावरन को चेंज कर देता है खूप सूरत कर देता है दही का प्रियोग ज़रूर कीजिए दोपहर के खाने में, सुक्र भी मजबूत होगा और सुक्र से ही जीवन में सुक्साधन एसोरे बढ़ता है, तो दही ज़रूर खाईए, दिन में याद रखिए, रात में दही भूलकर भी ना खाए, और रात में दही किसी को भी ना दे, क आपके पास जो भी है नियमित रूप से भगवान को तिलक करने के बाद खुद के माथे पर तिलक लगाएं आपका भाग योदे होगा भागे को बल मिलेगा कैसे लगाएंगे पौडर वाला हल्दी आप यूच कर सकते हैं या सुखा गांट भी यूच कर सकते हैं घिस के लग इसको यूच कर सकते हैं 10-15 दिन तक यूच हो जाएगा आराम से उसको फेकना नहीं है आपको बार बार हल्दी का भी आप ऐसे ही यूच करें कोई दिकत नहीं है और घर में जब दिया बाती करते हैं तो लाल धागे की बाती ही कीजिएगा दीपक में अगर घी का दिया जल तो तेल का जलाते हैं तब रूई की बाती जला सकते हैं एक चोटा सा प्रियोग देखिए सनी वार के दिन आप अगर सनी देव ज्यादा कस्ट दें तब चाया देखकर आप दान तो करेंगे ही सरसों के तेल का कटोरी के साथ ही दान करना है लेकिन रात में सूने के पहले ए जाएं तो आपके ऊपर कैसी भी परिसानी हो उनसे राहत मिलती है तीन सनी बार लगातार ये प्रयोग कीजिए गा सरसु का तेल सनी वार के दिन नहीं खरिदना चाहिए इस बात का भी ध्यान रखिएगा नहीं तो सनी देव नाराज हो जाते हैं वैसे तो सनी बार के दिन बहुत सारे वस्तू नहीं ख्रेदने जाती लेकिन सरसों का तेल और नमक ये दो वस्तू भूल कर भी मत ख्रेदिएगा और आपके जीवन में खुसियां ही आएंगी लेकिन क्या आपको पता है सनिवार के दिन तेल सरसों का तेल जरूर लगाना चाहिए लेकिन कब देखिए एक ऐसा मेहना है जो कातिक का मेहना है जिसमें तेल लगाया ही नहीं जाता सिर्फ नरक चतूर दर्शी को लगाया जाता है पर बाकी के पूरे साल में सिर्फ सनिवार क के दिन अगर आप तेल लगाते हैं तो यकिन मानिए जीवन में खुजियां चलिया आती है और निगेटिव प्रभाव भी समाप्त होता है भाग्योदय होता है पर लगाएंगे कहां देखिए आप बहुत साही लोग सर में तेल नहीं लगाते आप लगाएं या ना लगाएं पर सनीवार के दिन सटर्डे के दिन जरूर लगाएं तेल सर में अगर सर में नहीं भी लगाना चाहते हैं तो कम से कम नाभी में ही लगा लें नारियल का ही तेल लगा लें कोई भी तेल जरूर लगाएं क्योंकि नाभी जो है उससे हमारा पूरा सरीर जुड़ा होता है और प्रकार सनिवार के सनिवार आप एक नियम बना लें सरसों का तेल थूड़ा सा नाभी पर लगाएं आपके होट भी नहीं फटेंगे पिंक रहेंगे होट तो क्या होता है अच्छे होट भी बताते हैं कि आपका भागी कितना आपका साथ देगा बहुत सिंपल है पर करिएगा जरूरियं तो आपको सरसों का तेल सरीर में या थो नाभी में लगा या सर में लगाने दोनों जगभी आप लगा सकते हैं पर हर सनिवार लगाना शुरू कर दे ज्जादा नहीं एक आद मैने में आपको पता चल जाएगा